Hello Namaskar dosto, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel study 54 mainpuri में। डियर फ्रेंड्स, जैसा कि अभी हमारा प्रेजेंट टाइम पर सब्जेक्ट चल रहा है plc and scada, और plc and scada में हम अभी टॉपिक पढ़ा रहे हैं 8051 microcontroller. 8051 microcontroller में अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, मोड्स पढ़ रहे हैं, जो किस में होते हैं, timer या counter के फॉर्म में जो मोड्स होते हैं हमारे 8051 microcontroller में, इस टॉपिक को हम लोग पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो ऑलरेडी हमने थ्री टाइप्स के मोड्स डिस्कस कर लिए हैं और आज हमारा फोर एंड लास्ट टाइप बचा है मोड थ्री, जिसे हम क्या कहते हैं, स्प्लिट timer मोड भी कहते हैं। ठीक है, तो स्प्लिट timer मोड भी आज हम लोग अच्छे से पढ़ लेते हैं। इसके बाद हमारे जितने भी फोर टाइप के मोड्स थे वो हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते हैं आज के अपने पहले टॉपिक पर। क्या है हमारा आज का हमारा टॉपिक है मोड थ्री, यानी कि हेडिंग आप डालेंगे mode three of, mode three of, या फिर इसी को कहते हैं split timer mode of timer या counter. ठीक है, ये हमारी हेडिंग है। ओके, हेडिंग क्या डालेंगे आप, मोड थ्री, इसी को कहते हैं स्प्लिट, मोड थ्री को ही कहते हैं हम लोग स्प्लिट, स्प्लिट timer मोड। तो इसीलिए मैंने इसे ब्रैकेट में लिखा है, आप भी ब्रैकेट में ही लिखेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते हैं टॉपिक पर, इसके बारे में पॉइंट वाइज पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। पहला पॉइंट हमारा क्या है, पहला पॉइंट आप लिखेंगे, पहला पॉइंट आप लिखेंगे mode three, mode three is different, mode three is different for timer zero and timer one. इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो मोड थ्री है वो डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में काम करता है। Mode three is different for timer zero and timer one. ठीक है, timer zero और timer वन के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप से हमारा मोड थ्री वर्क करता है। ठीक है, तो पहला पॉइंट हमारा ये हुआ। सेकेंड पॉइंट पे हम लोग आ जाते हैं। सेकेंड पॉइंट हमारा क्या है, it has two section, it has two section. First is First is T L and T H. इन्हीं को आप timer 0 के लिए, timer 0 के लिए टी एल नॉट लिखते हैं और timer 1 के लिए टी एल वन लिखते हैं। इसी तरह से timer 0 के लिए टी एच नॉट लिखते हैं और timer 1 के लिए टी एच वन लिखते हैं। ठीक है, तो आप लिखेंगे सेकंड पॉइंट क्या है हमारा, it has two section, first is T L and second is T H. ठीक है, अब हम लोग फिगर बनाएंगे। देखिए फिगर क्या बनाएंगे, आप फर्स्ट पॉइंट करके हेडिंग डालिए, when timer 0 is working, when timer 0 is working in mode 3। Heading आप डालेंगे कि जब हमारा timer 0 मोड 3 में वर्क करता है तब कैसे बिहेव करता है। ठीक है, मोड 3 ये आप हेडिंग डालेंगे। ये हमारा फिगर है, देखिए ये होता है टी एल नॉट और ये होता है टी एच नॉट और ये हमारा होता है टी एफ। ये क्या बताई थी आपको, फ्लैग बिट बताई थी आपको। ये क्या होती है, फ्लैग बिट होती है, ओवरफ्लो फ्लैग बिट हमारी टी एफ, जो किस में होती है, टी कॉन रजिस्टर में होती है। मैंने डिस्कस किया था प्रीवियस वीडियो में, जिसमें आपको टी कॉन रजिस्टर बताया था। यानी कि मोड की जो हमारी फर्स्ट वीडियो है उसमें आपको T con and T mode register के बारे में डिस्कस किया था, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप लिखेंगे timer 0 increment, timer 0 increment input. Okay, timer 0 increment input, T L naught, T H naught और टी एफ। इस तरह से आप फिगर बना लेंगे। ये, ये फिगर बना लीजिए। अब देखिए इसमें आपको समझाती हूँ, टी एल नॉट एक, ये कितना बिट का होता है, 8 बिट होता है, और ये भी हमारा 8 बिट होता है। ठीक है, ये दोनों ही हमारे 8 बिट 8 बिट के क्या हैं, ये timer लो है और ये timer हाई है। ओके, अब देखिए ये हमारा 8 बिट है और ये भी हमारा 8 बिट है। अब हम टी एल के बारे में, टी एल नॉट के बारे में इधर लिखेंगे और टी एच नॉट के बारे में इधर लिखेंगे। यानी कि डिफरेंट से आपको समझा रही हूँ कि T L naught and T H naught में क्या डिफरेंट है, यानी इसका वर्क क्या है और इसका वर्क क्या है, किसमें, मोड 3 में। ठीक है, मोड 3 में जब कब, जब timer 0 वर्क कर रहा है, किसमें, मोड 3 में। ओनली timer 0 की बात हो रही है अभी, ओनली timer 0 की बात हो रही है, timer 1 की बात नहीं हो रही है यहाँ पर। तो आप टी एल नॉट के बारे में लिखेंगे देखिए टी एल नॉट हमारा क्या है, it is a eight bit timer या counter. ओके, ये क्या है हमारा एट बिट timer या counter दोनों है। अब इसके बारे में लिखेंगे, टी एच नॉट क्या है, it is a eight bit, eight bit timer. ठीक है, ये ओनली क्या है, एट बिट timer है, but not, but not counter. आप क्या लिखेंगे कि it is a eight bit timer but not counter. ये क्या है, counter के जैसे बिहेव, ये counter के लिए टी एच नॉट बिहेव नहीं करता है, यानी कि वर्क नहीं करता है। और ये हमारा टी एल नॉट है, जब timer जीरो होता है तब ये timer और counter दोनों के लिए वर्क टी एल नॉट करता है। ठीक है, यानी कि timer जीरो होगा तब भी वर्क करेगा और counter जीरो होगा तब भी वर्क करेगा। ओनली जीरो की बात हो रही है अभी, वन की बात नहीं हो रही है। ये पॉइंट आपको माइंड में रखना है। ठीक है, ये तो हमारा हुआ फर्स्ट पॉइंट। इसी का सेकंड पॉइंट लिखते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है, it counts, it counts value of zero zero H two F F H. अब देखिए ये हमारा कहाँ से कहाँ तक वैल्यू काउंट्स करता है, ये हमारा जीरो जीरो एच से एफ एफ एच तक वैल्यू काउंट करता है। एक स्टूडेंट से क्वेश्चन, कमेंट में क्वेश्चन किया है मुझसे कि एफ एफ एच का मतलब क्या होता है, तो इस एफ एफ एच को हम डिस्कस में यहाँ पर अच्छे से डिस्क्राइब करके आपको बताते हैं क्या होता है। देखिए एच तो क्या है आपकी हेक्साडेसिमल वैल्यू है, हेक्साडेसिमल वैल्यू, और एफ एफ क्या है, ये देखिए एफ एफ का मतलब ये होता है, आपने इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ा होगा, जिसमें आपने देखिए क्या पढ़ा होगा, जीरो से लेकर हमारी नाइन तक तो बाइनरी डिजिट में हम ऐसे ही चेंज कर लेते हैं, ठीक है, लेकिन हमारी नाइन से ऊपर जैसे ही आती है टेन, टेन के लिए आप क्या लिखते हैं, ए लिखते हैं, इलेवन के लिए आप क्या लिखते हैं, बी लिखते हैं, ट्वेल्व के लिए आप क्या लिखते हैं, सी लिखते हैं, थर्टीन के लिए आप क्या लिखते हैं, डी लिखते हैं, फोर्टीन के लिए क्या लिखते हैं, ई लिखते हैं, और फिफ्टीन के लिए आप एफ लिखते हैं, सिक्सटीन के लिए जी लिखते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आगे बढ़ती चली जाती हैं और कहाँ तक रहती हैं ये हमारी, ये हमारी शायद 19 तक रहती हैं, कंफर्म नहीं है, लेकिन मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको कंफर्म बताऊंगी, बट यहाँ तक आप याद कीजिए कहाँ तक, 16 तक। तो इतना ही हमारे एग्जाम में पूछता है, इससे ज़्यादा नहीं पूछता है। तो देखिए ये यहाँ तक 15 के लिए क्या लिखा है, एफ लिखा है, तो ये 15 के लिए ही हमारी एफ एफ यूज हुई है। और अब ये कैसे यूज हुई है ये चीज़ समझिए आप। ये देखिए हमारा क्या है, Microcontroller एक क्या होता है, 16 बिट। क्या है Microcontroller हमारा, क्या है, 16 बिट माना गया है। तो 16 बिट Microcontroller 8051 को माना गया है, इसीलिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, जो हमारा 2 की पावर ये कितना है, 8 बिट है। अभी मैंने आपको बताया ये 8 बिट है, यहाँ पे लिख लीजिए 8 बिट। अब जब 8 बिट है तो 2 की पावर आप क्या लिखेंगे, 8 लिखेंगे। अब 2 की पावर 8 का जब आप, जब आप इसको ओपन करके लिखेंगे तो कितना आएगा, 256, ठीक है, यानी कि 256 आ जाएगा। यानी कि ये वैल्यू कहाँ तक काउंट करेगा, 256 तक काउंट करेगा। देखिए आपने लिख लिया 2 की पावर 8। अब 2 की पावर 8 जब आप ओपन करके लिखेंगे, इसका मल्टीप्लाई करके 8 बार, तो क्या आएगा, 256 आएगा। अब 256 को ये दो दो सौ छप्पन तक वैल्यू को काउंट करेगा, ठीक है, लेकिन ये काउंट्स तो करेगा बट कोई इनिशियल वैल्यू भी होगी। अब इनिशियल वैल्यू क्या है हमारी, 0, यानी कि ये 0 से लेकर हमारा 255 तक काउंट करेगा, ठीक है। कहाँ तक, 0 से 255 तक ये वैल्यू को काउंट्स करेगा, ठीक। इसके बाद हम समझते हैं, अब हमारा आ गया 255, ठीक। अब 255 को आप हेक्साडेसिमल में चेंज करके लिखेंगे, कैसे लिखेंगे यहाँ पर समझ लीजिए। ये हमारा है 255। अब जब 16 से इसे डिवाइड करेंगे, हेक्साडेसिमल में चेंज करेंगे तो 15 बार जाएगा। अब ये 15 में अब तो डिवाइड होगा नहीं, अब यहाँ 15 भी बचेगा, 15 यहाँ बच जाता है क्योंकि ये 95 हो जाता है। तो 95 होने के बाद ये बाकी तो 5 बार में कट जाता है, लेकिन 15 हमारा बच जाता है शेष। जो शेष बचता है उसे हम यहाँ लिख देते हैं। तो ये हमारा शेष बचा। अब 16 से इसमें डिवाइडेशन नहीं हो पाएगा तो 15 को हम यहाँ पुनः लिख लेते हैं, यहाँ 1 लिख देते हैं। ये हमारा मेथड है लिखने का। जब आपको इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ाऊंगी ईडीसी इलेक्ट्रॉनिक्स, तो उसमें आपको अच्छे से समझाऊंगी ये चीज़ें सारी। बट यहाँ पर आप इतना समझ लीजिए, इसको नीचे से ऊपर की तरफ एरो लगा के हम लिख लेते हैं। तो ये हमारा 15 को क्या लिखा है, एफ लिखा है, इसको भी एफ लिखा है, यानी कि एफ एफ, इसको एफ लिखा है, इसको एफ लिखा है। अब ऊपर नीचे से ऊपर की तरफ लिखते हैं तो एफ एफ लिख लिया। अब ये किसमें आई है वैल्यू, एच में आई है हमारी, यानी कि हेक्साडेसिमल में ये वैल्यू आई है। तो आप ये इसी चीज़ को यहाँ पर लिख दिया है एफ एफ एच, ठीक है। डियर फ्रेंड्स, आपने अपने डाउट्स को मुझसे शेयर किया, इस चीज़ को जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। और जिसने भी मुझसे ये डाउट पूछा है उसका मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, बट उसके लिए बहुत ज़्यादा धन्यवाद कहना चाहूँगी कि उसने अपना डाउट्स मुझसे शेयर किया और उसके डाउट्स को क्लियर करने में मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। तो ये आपका डाउट यहाँ पर दूर हो गया, ठीक है। ये मैंने आपका ये डाउट यहाँ पर क्लियर हुआ। अब देखिए हमारा ये पॉइंट कंप्लीट होता है कि ये हमारा जीरो जीरो एच से लेकर एफ एफ एच तक वैल्यू को काउंट करता है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाते हैं टी एच नॉट के। ये तो हमारा फर्स्ट पॉइंट था, इसका टी एच नॉट का सेकंड पॉइंट क्या है? सेकंड पॉइंट ये है कि जब, जब जैसे ही ये यहाँ तक काउंट करता है, बट जैसे ही एफ एफ एच से वैल्यू वन डिजिट भी ज़्यादा मिलती है, वैसे ही क्या कंडीशन आती है, ओवरफ्लो कंडीशन आ जाती है। ये मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बहुत अच्छे से सारे मोड्स में ओवरफ्लो अच्छे से समझाया है। तो जैसे ही वन डिजिट एफ एफ एच से वैल्यू ज़्यादा मिली, वैसे ही हमारा क्या हो गया, ओवरफ्लो हो गया। ओवरफ्लो होने के बाद इनिशियल वैल्यू क्या फाइंड हो गई, जीरो जीरो फाइंड हो गई। यानी कि जो हमारी zero zero value initial value से स्टार्ट हुआ था, पुनः वो वहीं पर वैल्यू सेट हो गई, यानी कि जीरो जीरो पर ही वो पुनः सेट हो गया। तो ये हमारा क्या हो गया, ओवरफ्लो कंडीशन आ गई। तो जब हमारी व्हेन द, आप लिखेंगे when the T H naught, when the T H naught overflow, overflow from F F H to zero zero H, ठीक है, इसे लिखेंगे when the T H naught overflow from F F H to zero zero H, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे, जब ये कंडीशन आ जाती है तो क्या होता है, दिस कंट्रोल्ड बाय, किसके द्वारा ये कंट्रोल किया जाता है overflow, this controlled by timer one, timer one control bit T R one, ठीक है, timer one control bit T R one, okay. हमारी जो कंट्रोल बिट, बिट होती है टीकॉन रजिस्टर में टी आर वन, उसके द्वारा timer वन के लिए जो हमारा कंट्रोल timer वन के लिए कंट्रोल कर लिया जाता है। क्या, when the T H naught overflow from F F H to zero zero H, this controlled by timer 1 control bit. Timer 1 की कंट्रोल बिट जो हमारी टी आर वन है उसके द्वारा हम इसे ओवरफ्लो को कंट्रोल कर लेते हैं। ठीक है, तो ये हमारा पॉइंट समझ में आ गया होगा I hope. ये तो हमारा सेकंड पॉइंट हुआ। नेक्स्ट हम लोग थर्ड पॉइंट पे आते हैं। थर्ड पॉइंट किस में आते हैं? टी एल नॉट में आते हैं। टी एल नॉट का सेकंड पॉइंट है, थर्ड पॉइंट है it controlled, it controlled by, it controlled by T naught and I N T naught. Okay, ये किसके द्वारा कंट्रोल होता है? T naught and I N T naught के द्वारा। आप चाहें तो इसका ये हमारा क्या होता है, थर्ड पॉइंट बन जाता है जो मैंने आपको लिखवाया, दिस कंट्रोल बाय timer या timer 1 control bit T R one. ठीक है, तो ये हमारा थर्ड पॉइंट हुआ, ये हमारा सेकंड पॉइंट था। ये इस तरह से हमारे तीनों ही पॉइंट हमने आपको अच्छे से बताए हैं। एक बार फिर से देखिए, एक बार फिर से ओवरव्यू देते हैं आपको। यहाँ तक देखिए क्या है, ये क्या है हमारा एक मोड 3 क्या करता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप से वर्क करता है timer 0 एंड timer 1 के लिए। ऐसा अदर मोड्स में नहीं था। ठीक है, इसमें ये डिफरेंट मोड है कि ये timer 0 और timer 1 के लिए अलग-अलग काम करता है। इसके बाद क्या है, इसमें टू सेक्शन होते हैं, T H, T L and T H. ठीक है, half section is 8 bit and half section is 8 bit. ठीक है, इसके बाद टी एफ क्या है, हमारी ओवरफ्लो फ्लैग बिट होती है। ये ओवरफ्लो फ्लैग बिट जब ओवरफ्लो होता है तो टी कॉन रजिस्टर में ओवरफ्लो फ्लैग बिट ही हमारी सेट होती है, और जैसे ही ये सेट होती है इसको कंट्रोल किया जाता है टी आर वन के द्वारा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपको बताते हैं टी एल नॉट का क्या है। देखिए ये जीरो जीरो एच से एफ एफ एच तक वैल्यू को काउंट करता है और ये timer एंड counter दोनों के जैसे ही वर्क कर सकता है, बट ये ओनली timer के लिए वर्क करता है, counter के लिए नहीं करता है। कौन? टी एच नॉट। इसके बाद ये कंट्रोल किसके द्वारा होता है? T L naught, T naught के द्वारा and I N T naught के द्वारा। और ये टी एच नॉट किसके द्वारा कंट्रोल होता है? टी आर वन के द्वारा। जो कहाँ ये हमारी कंट्रोल बिट कहाँ पाई जाती है? टी कॉन रजिस्टर में होती है। टी कॉन रजिस्टर में हमारी control bit T R one होती है, जिसके द्वारा हम इसे ओवरफ्लो को कंट्रोल कर लेते हैं। ठीक है, ओवरफ्लो की कंडीशन कैसे बनती है अभी बताया आपको। एफ एफ एच से जैसे ही एफ एफ एच से क्या होता है, जीरो जीरो एच वैल्यू मिलती है, यानी कि इनिशियल वैल्यू जीरो जीरो पर आ जाता है। जैसे ही वन डिजिट ये ज़्यादा होता है वैसे ये इनिशियल वैल्यू जीरो जीरो पर सेट हो जाता है, तभी हमारी क्या बनती है, ओवरफ्लो कंडीशन अचीव हो जाती है। इस ओवरफ्लो को इस ओवरफ्लो को क्या करते हैं, अवॉइड करने के लिए आप टी आर वन का यूज कर रहे हैं जो टी कॉन रजिस्टर में पाई जाती है। इस ओवरफ्लो को ही अवॉइड करने के लिए टी आर वन से हमारी क्या करते हैं, हम इस टी एच नॉट के लिए कंट्रोल कर लेते हैं, ठीक है। यानी कंट्रोल का मतलब आप इसे ऑफ कर देते हैं, स्टॉप कर देते हैं, जिससे क्या हो जाता है, ओवरफ्लो रुक जाता है, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट हेडिंग हमारी है, सेकंड हेडिंग है when timer one is working in mode three. क्या है कि जब अभी हमने क्या हेडिंग पढ़ी थी, timer जीरो जब मोड थ्री में वर्क कर रहा है। अब हम कौन सी हेडिंग पढ़ रहे हैं, timer वन हमारा जब कब मोड थ्री में वर्क कर रहा है तब क्या होगा, ये हम लोग जानेंगे इस हेडिंग में, ठीक है। ये हमारी हेडिंग क्या है, when timer one is working in mode three, ठीक है। तो हम इसके बारे में लिखते हैं, देखिए पॉइंट वाइज लिख लीजिए इसको भी। इसमें क्या पॉइंट है देखिए, it simply it simply holds the counts. ये क्या काम करता है, ओनली ये होल्ड काउंट्स को होल्ड करता है, ठीक है। ये क्या काम करता है, ओनली काउंट्स को होल्ड करता है and not run, and run condition में नहीं होता है क्या, timer वन। ये सिर्फ क्या काम करता है, मोड थ्री में जब timer वन होता है तो timer वन ओनली क्या करता है, काउंट्स को होल्ड करता है। ये रन कंडीशन में उस टाइम पे नहीं होता। ये हमारा इसका फर्स्ट पॉइंट हुआ है, ठीक है। अब देखिए जब हमारा timer जब हमारा timer one mode three condition में होता है तब तब ये होता है, ठीक है। और timer जीरो जब हमने पढ़ा था, जब हम timer जीरो करेंगे, देखिए ये इसी का थर्ड पॉइंट लिखेंगे, when timer when timer zero is working working in mode three. जब timer जीरो हमारा मोड थ्री में वर्क करता है तब यहाँ पर जैसे हमने रन वाली कंडीशन बताई है तो एक रन वाली कंडीशन का ही पॉइंट है, इसलिए मैं यहाँ पर बता रही हूँ। तो क्या होता है देखिए, लिखेंगे आप timer one is configured Timer, timer 1 is configured in one of the, one of the क्या लिखेंगे आप, timer 1 is configured in any one of the, any one of the mode 0, 1 and 2। ठीक है, जब क्या होता है हमारा एक्चुअल में, जैसे ही हमारा timer 0 मोड कंडीशन में होता है उस टाइम पे क्या होता है कि हमारा जो timer 1 है, जो timer 1 है वो डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में वर्क करता है। डिफरेंट डिफरेंट मोड्स कौन से, मोड 0 में भी कर सकता है, मोड 1 में भी कर सकता है, मोड 2 में भी कर सकता है। इस पॉइंट्स में मैंने आपको यही बताया है। ठीक है, इस तरह से उस टाइम पे कंडीशन क्या बनती है, देखिए इन दिस लिखेंगे, in this case, in this case timer one, timer one can not interrupt, timer 1 can not interrupt the microcontroller. ठीक है, आई होप समझ में आ गया होगा। जब ये कंडीशन बनती है, यानी तीन मोड्स में भी किसी मोड में भी ये काम कर सकता है timer 1, तो उस टाइम पे हमारा जो timer 1 है वो Microcontroller को इंटरप्ट नहीं कर सकता है। इस टाइम पे, किस टाइम पे, जब ये मोड 3 कंडीशन में होगा, उसके साथ साथ जब timer 1 हमारा इन तीनों में से किसी भी मोड में वर्क कर सकता है, तो क्या होगा, timer 1 हमारा Microcontroller को इंटरप्ट नहीं कर सकता है। ये एक इसकी शर्त है। ठीक है, इसके बाद हमारा 4 पॉइंट होगा। 4 पॉइंट क्या है, the mode, the mode 3 is, the mode 3 is present for, present for, present for application, application required, application required an extra 8 bit and 8 bit timer या counter. देखिए क्या लिखेंगे आप, the mode 3 is present for application required an extra 8 bit timer या counter. इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा प्रेजेंट टाइम में एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट के अनुसार अब क्या है, हमारा मोड 3 एक एक्स्ट्रा 8 बिट timer या counter के रूप में ये हमारा वर्क करता है। किसके रूप में? एक्स्ट्रा 8 बिट timer या counter के रूप में। कब? प्रेजेंट टाइम के एप्लीकेशन के रिक्वायरमेंट के अनुसार। ठीक है, तो प्रेजेंट टाइम में अभी हमारी एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट क्या है कि हमें एक्स्ट्रा 8 बिट timer या counter दोनों चाहिए, क्योंकि ये हमारा एक्स्ट्रा 8 बिट और चाहिए। क्या है ये हमारा 8 बिट है, अब हमें एक्स्ट्रा 8 बिट और चाहिए, यानी कि ये 16 बिट तक वर्क कर सके, इसकी रिक्वायरमेंट हमारी प्रेजेंट टाइम में हो रही है। तो इसलिए ये हमारा एक्स्ट्रा 8 बिट timer या counter के जैसे मॉडिफाई कर दिया गया है। तो ये हमारा 4 पॉइंट हमारा ये बना है। कौन मॉडिफाई किया है? मोड 3 को। तो ये जब मोड 3 को मॉडिफाई करके हमारा एक्स्ट्रा 8 बिट timer या counter के रूप में जब ये बनाया गया है, जब इसका यूज किया गया है, तब ये कैसे वर्क करता है ये देखते हैं। तो देखिए mode three, mode 3 of timer 0, जब क्या है मोड 3 timer 0 का मोड 3 आप देखेंगे, मोड 3 में जब timer 0 होगा तब हमारा क्या होगा, 8051 microcontroller, 8051 microcontroller has 3 timers. 3 timers कौन कौन से हैं देखिए, 8 bit, 8 bit timer T H naught, 8 bit timer T H naught है एक तो, एक हमारा क्या है 8 bit timer, 8 bit timer T L naught है, एंड ये क्या है हमारा लास्ट है 16 bit timer, 16 bit timer या काउंटर। ठीक है, ये हमारे थ्री टाइप्स के Timers इसमें क्या है, 8051 Microcontroller में थ्री टाइप्स के Timers होते हैं। कौन-कौन से? 8 bit timer T H naught, 8 bit timer T L naught and 16 bit timer या काउंटर भी इसमें हमारा होता है। ठीक है, तो इस तरह से एक नोट पॉइंट करके और मुझे पॉइंट लिखवाना था। क्या लिखवाना था? जब हमारी ओवरफ्लो कंडीशन बनी थी तब क्या हुआ था, हमारी जो टी एफ, टी एफ वन है वो हमारी सेट हो जाती है। T F one is set on the value of set at 1। Then, then क्या होता है, ये मैंने ओवरफ्लो की कंडीशन में आपको पॉइंट लिखवाया है, ओवरफ्लो की कंडीशन में पॉइंट लिखवाया है। तब क्या होता है, then, then आप लिखेंगे कि timer 1 जो हमारा होता है, timer 1 जो हमारा होता है वो हमारा यूज्ड होता है as a baud rate generator के जैसे। कैसे यूज होता है? Timer 1 used as a baud rate generator. Okay, तो डियर फ्रेंड्स लाइट चली गई है, फिर भी मैंने थोड़ा सा बचा था, कंप्लीट कर दिया है, लेकिन I hope कि क्लियर दिख रहा होगा। एक बार आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद मैं आपको ओवरव्यू देती हूँ। देखिए, देखिए क्या है, एक्चुअल में मैंने ओवरव्यू दे दिया था वहाँ तक, कहाँ तक, T L naught and T S naught में जो डिफरेंस पढ़ा दिया था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हमारा पॉइंट क्या है, सेकंड इसी का पॉइंट है, 2 पॉइंट्स का। सेकंड पॉइंट क्या है, when timer 1 is working on mode 3, जब हमारा मोड 3 में timer 1 वर्क करेगा तब ये क्या करता है, सिंपली ओनली ये क्या करता है, काउंट्स को होल्ड करता है और रन कंडीशन में नहीं होता है। ये तो हुआ हमारा सेकंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट क्या है, जब timer 0 वर्क करेगा मोड 3 में तब क्या होता है, ये timer 1 जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में काम कर सकता है, 0 1 2 में से किसी में भी। लेकिन जब ये काम करता है तब क्या होता है, हमारा timer 1 जो होता है वो Microcontroller को इंटरप्ट नहीं कर सकता है। ठीक है, उसके बाद मैंने फोर्थ पॉइंट क्या लिखवाया है, mode 3 is जो हमारी प्रेजेंट टाइम में रिक्वायरमेंट है उसके एप्लीकेशन के अनुसार हमारे मोड थ्री को मॉडिफाई किया गया है, जिसमें क्या किया गया है, हमारे एक Timers या काउंटर और ऐड कर दिया गया है, जो कितने बिट का है, सिक्सटीन बिट का है, ठीक है। तो ये हमारे एक्स्ट्रा एट बिट timer या काउंटर ऐड किया गया है, जो क्या है, mode three has timer zero, जो timer जीरो है वो मोड थ्री में है, तब क्या होता है, अस्सी इक्यावन Microcontroller के पास थ्री टाइप्स के Timers यूज होते हैं। कौन कौन से, eight bit timer T H naught और eight bit timer T L naught and sixteen bit timer या काउंटर भी यूज होता है। और देखिए मैंने जब आपको ओवरफ्लो कंडीशन बताई थी, जैसे ही ओवरफ्लो होता है एफ एफ एच से जीरो जीरो एच तक, वैसे ही ओवरफ्लो कंडीशन होती है, तो टी एफ वन जो हमारी टीकॉन रजिस्टर में हमारी जो ओवरफ्लो फ्लैग बिट होती है वो सेट हो जाती है। तो जब वो सेट होती है उस टाइम पे हमारी timer वन होता है वो यूज होता है, कैसे, बॉड रेट जनरेटर के जैसे यूज होता है, ठीक है। बस यहाँ तक हमारा क्या था, मोड थ्री था। I hope समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट्स है तो प्लीज़ कमेंट मी, मैं आपके सारे डाउट्स दूर करूँगी। और आज के लिए यहीं रखते हैं, इतना ही रखते हैं। और डियर फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और अगर आपको मेरे वीडियो हेल्पफुल लगते हैं तो प्लीज़ अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।